जो भी सज्जन आता है जो भी भक्त अपनी कामना लेकर आता है उसकी कामना भगवान की दिया से परिपूर होती है ये मंदिर बहुत पुराना है हमारे पूर्बच कह रहे हैं हजारों बर्स पुराना इसकी लिंग है जिमीदारी समय में ठाकुन लोग इस मंदिर की लिंग को ले जाना चाहते थे लेकिन जब इसकी खुदाई करने लगे तो इसने से अनेकों प्रकार के करगे निकाले उसके बाद पानी की सताफ पर जब ये पहुँचे तो उसमें से बीच्छू बरईया और सर्प निकलने लगे उसके बाद भी उन्होंने हाथी से उस लिंग को खिचाने के लिए जंजीर से जख़ाया फिर वो लिंग खिज करके नहीं आई छोड़ करके वो लोग फिर भागा इस मंदिर के स्यूलिंग की विशेषता ये है कि ये दिन में तीन बार रंग बदलता है सुबह लाल होता है दो पहर में हलका काला हो जाता है और साम में सफेद और हलका पीला भी होता है